सत्रहवां अध्याय भाषा विधान इसका शीर्षक है। भाषा तो आवश्यक है, काव्य में भाषा होती है, शब्द और अर्थ से ही काव्य होते हैं। शब्द और अर्थ का साहित्य, दोनों के सौंदर्य का समवेत, दोनों के सौंदर्य की समवेत उपस्थिति, यही काव्य है। वो भाषा से ही संभव है। भाषा तो मूल उपादान है, इसलिए भाषा का विवेचन सत्रहवें अध्याय में करते हुए उस भाषा में जो संवाद लिखे गए हैं उनसे संबंधित जो पाठ्य विधान जिसको कहा है उसका निरूपण करेंगे। तो सबसे पहले भरत मुनि ने जो भाषा के संबंध में कहा है उसकी थोड़ी सी चर्चा हम करेंगे। सत्रहवें अध्याय की छब्बीसवीं कारिका में कहा है, भाषा चतुर्विधा ज्ञेया दश रूपे प्रयोगतः। जो रूपक के दस भेद बताए हैं, अगले व्याख्यान में हम रूपक के दस भेदों पर बात करेंगे। तो नाट्यशास्त्र में हम देखते हैं कि विषयों की किस प्रकार अन्विति है। रस और भाव बताया, उसमें सात्विक अभिनय आ जाता है। फिर आठवें अध्याय से आंगिक अभिनय का निरूपण किया, उसमें वृत्ति, प्रवृत्ति, धर्मी, कक्षा विभाग, ये सब भी आंगिक अभिनय के साथ आ जाते हैं। और उसके बाद वाचिक अभिनय में काव्य के सारे विषय आ जाते हैं। उसी वाचिक अभिनय के अंतर्गत ही दश रूपक विधान भी आ जाता है, क्योंकि भाषा उससे जुड़ी हुई है। वाचिक अभिनय में हम भाषा से अभिनय करते हैं, उसी भाषा से कविता बनती है, उसी भाषा से रूपक के दस भेद होते हैं। तो दश रूपक जो रूपक के दस भेद हैं, जो कि अगले व्याख्यान में हम लेंगे, उन दसों रूपक के भेदों में चार प्रकार की भाषा का प्रयोग अभिनेता करता है। चार प्रकार इन्होंने बताए अगली कारिका में। तो सत्ताईसवीं अट्ठाईसवीं कारिकाओं में ये चार प्रकार बताए हैं। संस्कृतम प्राकृतम चैव यत्र पाठ्यम प्रयुज्यते। एक तो संस्कृत और प्राकृत, ये दो तो सुविदित भेद हैं संस्कृत नाटकों में। संस्कृत भाषा में तो संवाद हैं ही, वो प्राकृत में भी हैं। ये दो प्रकार तो सुविदित सुविदित हैं। और कुछ अन्य प्रकार हैं जो कि इनसे थोड़े अलग हैं, वो भी भाषा है, क्योंकि भाषा तो बहुत व्यापक है। हम देखते हैं, हम हाथ ऐसा कर रहे हैं, उसमें भी एक भाषा हमारी है, संकेत की भाषा है। आँखों से इशारा करता है, सिर ऐसे ऐसे करता है तो उसमें भी भाषा है। तो देवता भाषा में बात करते हैं, जिस भाषा में वो एक अलग भाषा होगी, वो मन की भाषा हो सकती है, देवताओं को शब्दों से कहने की आवश्यकता नहीं है। तो भाषा के तो कई प्रकार हो सकते हैं, मुख्य रूप से दो प्रकार पाठ्य के होते हैं, संस्कृत और प्राकृत, ये कह दिया, लेकिन भाषा इतनी बड़ी वस्तु है कि केवल इन्हीं में सीमित नहीं है। इसलिए आगे कहते हैं कि अतिभाषा आर्य भाषा च जाति भाषा तथैव च तथा योन्यंतरी भाषा। अतिभाषा हो सकती है जो इस सामान्य भाषा से बहुत ऊपर की भाषा हो, वह देवताओं की भाषा हो सकती है, आगे कहा है। तो आर्य भाषा आर्यजनों की, श्रेष्ठ जनों की, उत्तम जो पढ़े लिखे लोग हैं उनकी भाषा हो सकती है। जाति भाषा जो अलग अलग जातियां हैं, सामान्य जनों की हैं, कि कोई मछुआरा है उसकी अभिज्ञान शाकुंतल में एक भाषा है, मृच्छकटिक में शकार है, तरदुरक है, जुआ खेलने वाले लोग हैं, उनकी अलग अलग तरह की प्राकृत भाषाएं वो बोलते हैं, ये सब जाति भाषाएं हैं। तथा योन्यंतरी भाषा, और योन्यंतरी भाषा है उसका भी प्रयोग नाटक में होता है, इसलिए इसका भाषा में चार प्रकारों में उसको भी शामिल किया कि चिड़िया बोल रही है और चिड़िया की आवाज़ निकालना पड़ती है, उससे कुछ सूचनाएं भी होती हैं। मुर्गा बांग देता है, सुबह हो गई। तो नाटक में तो नाटक की जो भाषा है उसमें इन सभी का सांकेतिक भाषाओं का भी प्रयोग होता ही है, इसलिए भाषा के प्रकारों में इनकी भी गिनती भरत मुनि करते हैं। तो इस प्रकार से संस्कृत और प्राकृत दो तो भाषा के भेद होते ही हैं, लेकिन मुख्य जो चार भेद हैं उन्हीं में जाति भाषा के अंतर्गत प्राकृत आ जाएगा, आर्य भाषा के अंतर्गत संस्कृत आ जाएगा। तो अतिभाषा, आर्य भाषा, जाति भाषा और योन्यंतरी भाषा, ये चार प्रकार हो गए। अब इनका लक्षण किया है और लक्षण संक्षेप में यही किया है कि देवताओं की भाषा अतिभाषा होती है, आर्य भाषा जो राजा हैं, ब्राह्मण हैं उनकी, वह संस्कार पाठ्य से युक्त होती है, सम्यक शास्त्र विधान से युक्त होती है, सम्यक न्याय प्रतिष्ठित होती है। और जाति भाषा जो है वह कई प्रकार की होती है, उसमें म्लेच्छों के शब्द हुआ करते हैं। यह सब इन्होंने चारों भाषाओं के लक्षण बताए हैं। और आगे चल कर के बत्तीसवीं कारिका में बताया कि संस्कृत पाठ्य होना चाहिए, जो नायक हैं धीरोदात्त, धीर धीर ललित, धीर शांत आदि और धीरोद्धत, इन चारों प्रकार के नायकों के लिए संस्कृत भाषा में संवाद होंगे और आवश्यकता पड़ने पर ये नायक कभी-कभी प्राकृत में भी बोल सकते हैं। तो कोई ऐसा एकांतिक विधान नहीं हो सकता है। जो सामान्य जन प्राकृत में बोलते हैं, वे आवश्यकता पड़ने पर संस्कृत नाटकों में संस्कृत में भी बोलते हैं, जैसे कि अभिज्ञान शाकुंतल में प्रियंवदा संस्कृत का भी प्रयोग करती है। भवभूति के मालती माधव में कामंदकी, जो कि न्यायशास्त्र की बड़ी विदुषी है, वह आद्यंत संस्कृत भाषा में ही संवाद बोलती है, क्योंकि वह तो विदुषी है और आचार्य है, वह गुरु है। उसी से न्याय पढ़ने के लिए नायक विदर्भ देश से पद्मावती में आता है। तो इस प्रकार से आवश्यकता होने पर कारण व्यपदेशेन प्राकृतम संप्रयोजयेत। जो उत्तम श्रेणी के पात्र हैं, राजा, ब्राह्मण, भद्र वर्ग के लोग, उनके मुख से प्राकृत हो सकती है और इसका विपरीत भी हो सकता है। और कहाँ कहाँ हो सकता है कि किसी विपन्न स्थिति में वह है, सामान्य स्थिति में है, दुख में है तो दुख में हृदय से कई बार जो है अपने घर की भाषा निकलने लगती है, वह भाषा वहाँ बदल जाएगी। और जो बहुत मतवाले लोग हैं, विकृत जिनकी बुद्धि है, उनके मुख से भी संस्कृत का प्रयोग न कराए, प्राकृत के उपयोग को वहाँ कराए। तो इस प्रकार से सामान्य कुछ बातें, भरत मुनि का जो भाषा विधान है, यद्यपि यह विस्तार से है, लेकिन जो जानने योग्य बातें हैं और जिन पर मोटे रूप से आज जो नाट, नाटकों के प्रयोग किए जाते हैं, उनमें भी हम पालन कर सकते हैं, उनको हमने लिया। अब जो महत्वपूर्ण विषय है इसमें कि जो पाठ्य है नाटक का, उसमें क्या विशेषताएँ होती हैं, तो उनको पाठ्य गुण कहा है। और छह पाठ्य गुण भरत मुनि ने बतलाए हैं, आपके सामने यहाँ प्रदर्शित हैं। और गद्य में यह सत्रहवें अध्याय का यह भाग है। तो पाठ्य गुणान इदानीम वक्ष्यामः तद यथा। पाठ्य गुणों का विवेचन करेंगे। कौन कौन से पाठ्य गुण हैं कि छह पाठ्य के गुण हैं। छह पाठ्य गुण में सबसे पहला सात स्वर, त्रीणि स्थानानि, तीन स्थान, ये आगे चलकर बताएँगे। शरीर के तीन स्थान हैं। चत्वारो वर्णा, चार वर्ण, ये भी बताएँगे। द्विधा काकु, दो प्रकार की काकु। अलंकार, जो हमने पिछले व्याख्यान में चर्चा की है कि अलंकार तो जो संवाद है नाटक के, जो पाठ्य है उसमें भी होते हैं, संगीत में भी होते हैं, वर्णों में भी होते हैं और चित्र में भी होते हैं, कविता में तो होते ही हैं। तो अलंकार एक बड़ी व्यापक अवधारणा जो है उसके अनुसार पाठ्य में भी अलंकार होते हैं, वो अलग होते हैं। वो उपमा, रूपक, दीपक आदि से उनका कोई संबंध नहीं है, वो पाठ्य के अलंकार हैं, क्योंकि अलंकार जो समग्रता, संपूर्णता देता है, पाठ्य को जो समग्रता प्रदान करेंगे वो पाठ्य के अलंकार होंगे। और अंग, पाठ्यांग उनको कहा है, पाठ्य के अंग हैं, कंपोनेंट्स हैं। तो ये कुल छह पाठ्य गुण हैं और एक एक का स्वरूप फिर विस्तार से भरत मुनि बताते हैं। अब इसमें जो बहुत महत्वपूर्ण बात है कि इन्होंने कहा कि पाठ्य के गुणों में सबसे पहले सात स्वर आते हैं। तो पाठ्य के गुण क्यों कहा? सात स्वर जो बता रहे हैं यहाँ, वो तो वास्तव में संगीत के स्वर हैं। तो आगे ही एक सौ दोवीं कारिका में कहा है कि तत्र सप्तस्वराह नाम। सात स्वर कौन कौन से हैं कि षड्जर्षभ गांधार मध्यम धैवत निषादाह त एते रसेषुपपाद्या। षड्ज ऋषभ गांधार मध्यम धैवत निषाद। ये जो इसमें पंचम छूट गया है तो षड्ज ऋषभ गांधार मध्यम पंचम धैवत निषादा, ये सात जो स्वर हैं ये रसों के अनुसार इनका उपयोग करना चाहिए। अब पाठ्य में इनका उपयोग करना चाहिए, तो पाठ्य तो गाने के लिए नहीं होता है। पाठ्य तो जो हम कहते हैं मंत्र जो है पाठ के लिए हैं, तो मंत्र गाए नहीं जाते हैं। ऋग्वेद के मंत्र, सामवेद के मंत्र गाए जाते हैं। तो मंत्रों का पाठ जिस प्रकार से होगा उसमें आरोह अवरोह होगा, उदात्त अनुदात्त स्वरित स्वर लगेंगे, यहाँ भी पाठ्य में लगेंगे। अब उसमें भी सप्तस्वर तो लगते हैं, लेकिन गायन फिर भी नहीं होगा। हम सामान्यतया भी यदि बोलते हैं तब भी सप्तस्वरों का प्रयोग हम करते ही हैं। षड्ज षड्ज ऋषभ गांधार मध्यम पंचम धैवत और निषाद का प्रयोग, आवाज़ थोड़ी ऊंची जाती है, नीचे सम पर आती है, तो बोलने में भी इनका प्रयोग होता ही है। ये जो आरोह अवरोह है स्वरों का, यह एक लय में जब चलता है, जब लय नहीं होगी तब तो सप्तस्वर नहीं होंगे। उस लय में जब आरोह अवरोह बोलने में भी यदि स्वरों का होगा और गायन गान नहीं कर रहा है तो वह पाठ्य के स्वर हो जाएंगे। तो गान के स्वर यदि हम गान करते हैं उसमें तान के साथ हो सकता है और उसमें जो अन्य गान के गुण हैं वो रहेंगे, इसमें पाठ्य के गुण रहेंगे। ये अंतर है, ये अंतर समझा जाना चाहिए। इसलिए पाठ्य के अंतर्गत सप्तस्वर अलग बताए हैं और संगीत के अध्याय जहाँ हैं अट्ठाईसवें अध्याय से लगा करके चौंतीसवें अध्याय तक ये सात अध्याय नाट्यशास्त्र में संगीत विषयक अध्याय हैं, उनमें जो स्वर बताए हैं वो संगीत के स्वर हैं।
अब ये सात स्वर हैं, इनको चूँकि सामान्यतया सभी जानते हैं, इनको बताने की आवश्यकता नहीं है और संगीत विषयक अध्यायों में भी इनका स्वरूप बताएँगे ही। यहाँ विशेष रूप से ये बताते हैं कि इनका रसों से क्या संबंध है। तो हास्य श्रृंगार यो कार्य स्वरौ मध्यम पंचमौ। हास्य और श्रृंगार इन दोनों रसों के लिए मध्यम और पंचम स्वर। तो बीच का स्वर रहेगा पाठ्य में भी, और जो कुतप में वादक बजा रहा है वह भी पंचम और मध्यम पर रखेगा। तो ये अपने वाद्य को तो उससे श्रृंगार और हास्य रस का बोध होता है। षड्जर्षभौ तथा चैव वीर रौद्राद्भुते स्वयं। वीर रौद्र और अद्भुत रसों में षड्ज और ऋषभ ये दो स्वर विशेष रूप से लगेंगे। गांधारश्च निषादश्च कर्तव्य करुणे रसे। गांधार और निषाद, गा और नी, ये करुण रस में इनका प्रयोग होगा। दैवतश्चैव कर्तव्यो बीभत्से स भयानके। भयानक और बीभत्स इन दोनों रसों में धैवत धा, इसका प्रयोग विशेष रूप से होता है। ये सात स्वर उनका रसों से संबंध, ये बहुत महत्वपूर्ण है जानने के लिए। दूसरा जो पाठ्य गुण है, छह जो पाठ्य गुण बताए उसमें से वह है स्थान। तो स्थान मतलब किस जगह से वाग उच्चरित हो रही है, वाणी कहाँ से निकल रही है। तो तीन स्थान हैं, त्रीणि स्थानानि उरः कंठ शिरः। उरस कंठ और शिर। उरस यह जो उर है हमारा फेफड़े वाला भाग, उसके ऊपर कंठ है जिसमें कि हमारे स्पीच ऑर्गन्स हैं, स्वरयंत्र जिसमें हमारा है, और शिर ये सबसे ऊपर। ये तीन स्थान हैं। कई बार हम बोलते हैं तार स्वर में तो मस्तक तक स्वर हमारा पहुंचता है, मंद स्वर में बोलते हैं तो उरस से हम बोलते हैं, और मध्य स्वर में बोलते हैं तो कंठ से बोलते हैं। ये तीन स्थान हैं। और भरत मुनि कहते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण बात है, पहले भी इस पर हम बात कर चुके हैं कि वीणाएं दो प्रकार की होती हैं, शारीरी और दारवी। शारीरी वीणा जो शरीर है वही एक वीणा है, और दारवी दारू काष्ठ से बनी हुई वीणा जिसको कि संगीतकार बजाता है, वादक बजाता है। तो ये शारीरी वीणा है उसके लिए ख़ास तौर से समझना चाहिए, क्योंकि शरीर में तो ये स्थान है ही। मनुष्य के शरीर में फेफड़े और छाती और कंठ और मस्तक ये तीन स्थान हैं। तो इनसे स्वर जब निकालता है पाठ्य में तो इन तीनों स्थानों का प्रयोग उस प्रकार से होता है।
और इन तीनों स्थानों से जब पाठ्य का प्रयोग करेगा तो काकु निर्मित होगी। काकु कहते हैं जिसको इंटोनेशन कहा जाता है, स्वर पर कहीं ज़ोर देना और कहीं एकदम से नीचे ले जाना। अर्थ का बोध कराने के लिए कई बार हम बलाघात करते हैं, किसी स्वर को थोड़ा सा एकदम से चढ़ा देते हैं, फिर एकदम से उतारते हैं, इसको काकू कहते हैं। तो ये तीनों स्थानों से पाठ्य का प्रयोग होता है। तीनों स्थानों से पाठ्य का प्रयोग होने पर काकू निर्मित होती है, क्योंकि काकू ऊपर ले जाएँगे स्वर तो निर्मित होगी, नीचे ले जाएँगे तो निर्मित होगी। तो उरस से निकालेंगे स्वर तो नीचे की तरफ़ जाएगा, कंठ तक ले जाएँगे तो ऊपर की तरफ़ स्वर जाएगा। तो इसीलिए कहा कि उरसा शिरसा कंठात स्वर काकु प्रवर्तते। इस शारीरिक वीणा में इन तीनों स्थानों का प्रयोग होता है, उरस, कंठ और शिर, इन तीनों स्थानों से काकू का फिर होता है प्रयोग। और सामान्य जो संवाद हैं उनमें भी किसी को पुकार रहे हैं तो ऊँची आवाज़ में बोलेंगे तो आवाज़ गूंजती हुई मस्तक तक हमारे पहुँचती है। तो आभाषणम च दूरस्थे शिरसा संप्रयोजयेत। दूरस्थ व्यक्ति के साथ बातचीत कर रहा है तो चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है या उसको पुकार रहा है तो शिर तक स्वर जाएगा। नाति दूरे च कंठे ना, और बहुत दूर नहीं है, कुछ दूरी पर खड़ा हुआ है, मंच पर ही है, मंच के एक कोने पर एक पात्र है, दूसरे कोने पर दूसरा पात्र है, तो कंठ से बीच के स्वर से बातचीत कर सकता है। और एकदम पार्श्व में खड़ा हुआ है, कुछ फुसफुसा करके बोलना है, बहुत धीमे स्वर में बोलना है। और ये जो जनांतिक और अपवारित ये संवाद के तरीके हैं, ये पहले बता चुके हैं ये जो नाट्यधर्मी के विवेचन में कि जनांतिक और अपवारित पार्श्व में खड़े हुए पात्र से कुछ कहना है और बाकी पात्रों को नहीं बताना है, तो वो ऐसा त्रिपताक कर बाकी की तरफ बताकर उसकी तरफ मुँह करके बोलता है, तो कुछ मंदे स्वर में बोलेगा, ये दर्शकों को तो सुनाई देगा। और यथार्थ में तो जो पात्र खड़े हुए हैं एक्टर के रूप में वो भी सुन रहे हैं, लेकिन नाटक के अभिनय की दृष्टि से वो नहीं सुन रहे हैं, उनको अपवारित कर दिया गया कि वो नहीं सुन रहे हैं। तो ये तब फिर उरस से बोलना पड़ेगा। अब किस प्रकार से आरोह अवरोह होगा इसको बताते हैं। नाट्य में संवाद में ये हमेशा आरोह अवरोह चलेगा। सामान्य बातचीत में हम इस प्रकार का आरोह अवरोह लय, ये पाठ्य में जो संवाद हम लोक व्यवहार में बोलते हैं, बातचीत में बोलते हैं, उनमें नहीं प्रायः होता, लेकिन नाटक में तो इसका निर्वाह करना पड़ेगा। तो उर्सोदाहृतम वाक्यम शिरसा दीपयेत बुध बुध उरस से वाक्य प्रारंभ हुआ है, उसको ऊपर ले जाता हुआ शिरस तक आदीपित करे तो उससे एक दीपन जो है वो अलंकार आएगा, जिसको आगे चल करके बताएँगे, बताते हैं। और कंठे न शमनम कुर्यात, फिर एकदम से नीचे नहीं लाएगा, उरस तक जो चला गया है स्वर उसको कंठ तक ला करके फिर शमन करेगा। यही एक तरह से आरोह अवरोह का पाठ्य में रूप होगा। तीसरा जो पाठ्य का गुण है वह वर्ण है। तो उदात्तश्चानुदात्तश्च स्वरितः कंपितस्तथा वर्णाश्चत्वार एव स्युः पाठ्य योगे तपोधनाः। उदात्त, अनुदात्त, स्वरित और कंपित। ऋग्वेद के पाठ्य में उदात्त, अनुदात्त स्वरित का प्रयोग होता है। कहीं कहीं चतुर्थ स्वर का भी निरूपण वैदिक भाषा के लिए, वैदिक मंत्रों के लिए किया जाता है। तदनुसार इन्होंने चार वर्ण बताए हैं और इनके लक्षण सुविदित हैं और व्याकरण में भी बताए ही जाते हैं। वैदिक भाषा में तो मंत्रों का उच्चारण इन स्वरों के विनियोग पूर्वक ही होना चाहिए, इन वर्णों का विनियोग करते हुए ही होना चाहिए। तो उदात्त थोड़ा ऊपर जाता है स्वर, अनुदात्त नीचे जाता है और समाहार मध्य में रहता है, कंपित कांपता हुआ स्वर। इन चारों का विनियोग कहाँ कहाँ होगा, किन प्रसंगों में, किन रसों में होगा, उसको बताते हैं। तत्र हास्य श्रृंगारयोः स्वरितोदात्त वर्णैः पाठ्यम उपपाद्यम। हास्य और श्रृंगार में स्वरित का प्रयोग होगा, जो समान रूप से वर्ण लगता है, और उदात्त वर्णों के साथ हास्य और श्रृंगार में पाठ्य का प्रयोग होगा। और वीरा, वीर वीर रौद्राद्भुतेषु उदात्त कंपितैः, वीर रौद्र और अद्भुत रसों में उदात्त शब्दों का प्रयोग होगा, उदात्त गुण रहेगा, लेकिन वर्ण जो है कंपित होगा, क्योंकि रोमांचक प्रसंग है, युद्ध का प्रसंग है, आश्चर्य का प्रसंग है और बहुत ज़्यादा मारधाड़ का प्रसंग है, तो स्वर कांपेगा, ये कंपित चतुर्थ वर्ण उसमें आएगा। करुण बीभत्स भयानकेशु अनुदात्त स्वरित कंपितैः, करुण बीभत्स और भयानकों में अनुदात्त स्वरित और कंपित, ये तीन प्रकार के वर्ण लगेंगे। तो काकू जिसको इंटोनेशन कहते हैं, स्वर का एकदम से ऊपर जाना फिर नीचे गिरना, अर्थ के बोध के लिए को काकू कहते हैं। ये दो प्रकार की बताई। ये चौथा पाठ्य गुण है। द्विधा काकू साकांक्षा निराकांक्षा चेती, साकांक्ष और निराकांक्ष। वाक्य से साकांक्षत्वात् निराकांक्षत्वात्, वाक्य साकांक्ष है तो साकांक्षा हो जाएगी, और वाक्य निराकांक्ष है तो निराकांक्ष हो जाएगी।
तो ये जो आघात हम देते हैं वाक्य पर कि जा रहे हो, ऐसा कहता है एकदम से ऊपर तो प्रश्नार्थक हो जाता है, जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो, ऐसा कुछ अर्थ हो जाता है, कुछ धमकी भी हो सकती है। अलग अलग स्वरों से आघात दे करके यदि हम कहेंगे तो इस प्रकार से दो प्रकार की काकू होती है। अपेक्षा है कि जवाब कि उसको, जा रहे हो तो ये हाँ या नहीं में जवाब, और जाओ जाओ ऐसा कुछ कहता है तो ये आकांक्षा उत्तर की नहीं है, आदेश सीधे दे दिया है। तो ये दोनों प्रकार से इनका कैसे विनियोग संवादों में होगा, काकू कैसे लगेगी को बताते हैं। तारादि मंद्रांतम अनियुक्तार्थम अनिर्यातित वर्णालंकारम कंठोरस्थानगतम। तो आकांक्ष जो है तार से लेकर के मंद्र तक बहुत ऊपर आवाज़ जाती है और फिर मंद्र तक आती है, और वर्ण और अलंकारों का उसमें पूरी तरह से समग्र निर्वाह नहीं होता है क्योंकि अधूरा छोड़ना पड़ता है, और कंठ और उरस्थान तक इसमें स्वर जाता है। निराकांक्ष जो है नियुक्तार्थ है, इसमें संपूर्णता है अर्थ की क्योंकि आकांक्षा नहीं है। निर्यातित वर्णालंकारम, वर्ण और अलंकार इसका निर्वाह करते हैं, और शिरस्थानगतम मंद्रादि तारांतम, शिर से आरंभ होता है और नीचे उतरता है। आकांक्ष में नीचे स्वर से आरंभ होकर के ऊपर तक स्वर जाता है, निराकांक्ष में ऊपर से आरंभ करके नीचे स्वर जाता है। इस प्रकार से ये द्विविध काकु का स्वरूप इन्होंने बताया है। इस प्रकार से साकांक्ष और निराकांक्ष दो प्रकार की काकु इन्होंने बताई। और अलंकार जो हम चर्चा करते आ रहे हैं कि अलंकार कविता के होते हैं, संगीत के होते हैं, चित्र के होते हैं, यहाँ पाठ्य के अलंकार हैं और छह पाठ्य गुण बताए। छह पाठ्य गुणों के अंतर्गत अलंकार है, पांचवा गुण, उस पांचवें गुण अलंकार के भी छह भेद इन्होंने बताए हैं। तो छह की संख्या का भी महत्व है, छह ही पाठ्य गुण हैं, छह ही अलंकार हैं, इन्हें परस्पर अन्विति है, क्योंकि आगे चल कर के जो पाठ्यांग बताए हैं वो भी छः हैं। तो छह पाठ्य गुण हैं, छह अलंकार हैं और छह पाठ्य के अंग हैं, ये परस्पर संबद्ध हैं। ये नाट्यशास्त्र में परस्पर संबद्धता, जो कोटियों की परस्पर संश्लिष्टता है, उसके लिए संख्याओं की समानता का निर्वाह भरत मुनि ने किया है। तो छह जो अलंकार हैं, ये पाठ्य के अलंकार काव्य के अलंकार से बहुत भिन्न हैं, जो हम चर्चा करते रहे हैं। तो उच्चो दीप्तश्च मंद्रश्च नीचो द्रुत विलंबितौ पाठ्यस्येते ही अलंकाराः। ये पाठ्य के छह अलंकार हैं, उच्च, दीप्त, मंद्र, नीच, द्रुत और विलंबित। ये नाम से भी इनका लक्षण जाना जा सकता है और उच्च में स्वर ऊँचा जाता है, दीप्त में आदीपित होता है, मंद्र स्वर नीचा जाता है, नीच में और नीचे जाता है, द्रुत तेज़ी से कहा जाता है, विलंबित धीरे धीरे कहा जाता है। गति, यति और लय, इनसे जुड़े हुए हैं ये अलंकार। काकू में भी ऊपर स्वर जाएगा और नीचे आएगा, लेकिन वहाँ गति, यति और लय की बात नहीं है। वहाँ झटके के साथ हो जाएगा स्वर ऊपर और झटके के साथ नीचे आ सकता है। और यहाँ तो गति, यति और लय के साथ में स्वर का उद्दीपन, स्वर का ऊपर गमन, मंद्रता, नीचे आना और द्रुत होना, विलंबित होना, ये किया जाएगा। बाकी इनके लक्षण उसी प्रकार से हैं, क्योंकि स्थानों का प्रयोग तो होगा ही, उरस, कंठ और शिरस, इन तीनों स्थानों का प्रयोग होगा। तो उच्चो नाम शिरस्थानगत तारस्वर, जो उच्च अलंकार है उसमें बहुत ऊपर जाकर के स्वर निकलता है, लेकिन पाठ्य का प्रयोग करेंगे गति, यति और लय के साथ में निर्वाह होगा तो वह उच्च अलंकार हो जाएगा, और यदि एकदम से उतार लाएँगे तो काकू हो जाएगी। ये अंतर है। स्वरों का ऊपर जाना और नीचे आना ये तो समानता है, काकू में भी होता है। अन्य जो अभी बताएँगे पाठ्य के अंग, उनमें भी यही बात होगी, लेकिन सूक्ष्म अंतर है कि गति, यति और लय का प्रयोग किस प्रकार हो रहा है और अन्य तत्व किस प्रकार के हैं। तो उच्चो नाम शिरस्थान गतस्तारस्वर सच दूरस्थावाषण विस्मयोत्तरोत्तर संजल्प दूराह्वान त्रासना बाधाद्येषु। वह बहुत दूर जो खड़ा है उससे बातचीत करना, आश्चर्य में कुछ जोर से बात निकल जाती है उसमें, इसमें कोई झड़प हो जाए, उत्तरोत्तर संजल्प, परस्पर कुछ वाक कला हो, दूरस्थ पात्र को पुकारना हो, डराना धमकाना हो, बाधा देना हो, उसमें यह उच्च नामक अलंकार का प्रयोग होगा। दीप्तो नाम शिरस्थानगत तार तरह, यदि उच्च में तारस्वर होता है तो दीप्त में तार तर स्वर होता है, और भी ऊंचाई तक चला जाएगा स्वर, और मस्तक तक तो इसमें गूंजती हुई आवाज़ जाएगी ही। सच आक्षेप कलह विवाद अमर्ष आक्रोश अमर्ष कृष्ठ आदर्शन क्रोध शौर्य तीक्ष्ण रूक्षाभिधान निर्भत्सनाक्रंदिता दिशु। वह आक्षेप, कलह, विवाद, अमर्ष, बहुत क्रोध मन में भरा होना और भर्त्सना करना, धमकाना, क्रोध, शौर्य और तीखा और रूखा बोलना, इन सब में डपटना, इन सब में और चीखना चिल्लाना, इन सब में यह दीप्त नामक होता है। यह और भी अधिक।
उच्च हो गया, दीप्त हो गया, तीसरा जो है मंद्र है। तो मंद्र जो है उसमें स्वर नीचे से ही चलता है। और निर्वेद ग्लानि चिंता औत्सुक्य दैन्य व्याधि क्रीड़ा गाढ़ शस्त्र क्षत मूर्छा मद गुह्यार्थ वचनादिशु। कोई पात्र जो है निराश है, निर्वेद है, उसको ग्लानि है, चिंता है, उत्सुकता है, तीन हो गया है और बीमार है तो इन सब में तो आवाज़ इसी प्रकार से बहुत नीचे स्वर से उरस स्थान से निकलेगी, लेकिन फिर ऊपर नहीं जाएगी, नहीं तो काकू होने लग जाएगी। कोई करा रहा है, उसको चोट लगी है युद्ध में, इन सब के पात्रों के पाठ्य में मंद्र अलंकार लगेगा। और नीच जो स्थान है और भी नीचे ले जाएँगे, या बहुत प्रयास से फिर संभव हो पाता है, क्योंकि मंद्र में ही उरस से निकालना है, फिर उसके भी नीचे ले जाएँगे स्वर तो इसके लिए अभ्यास करना पड़ता है। तो स्वाभाविक आभाषण में, व्याधि में, श्रम बहुत अधिक थकान से चूर हो जाए कोई, आ आ, इतना नीचे तक ले जाता है तो यह नीच स्वर हो जाएगा। और मंद्र स्वर आ आ, यहाँ तक होकर होगा तो उरस से निकल रहा है। तो इस प्रकार से ये सूक्ष्म अंतर दोनों में है और इसमें फिर मंद्र स्वर का प्रयोग होगा। द्रुत जो है वह इसमें लय तीव्र हो जाएगी। द्रुतो नाम कंठगत सत्वरित, कंठ से इसमें वर्ण निकलते हैं और त्वरित पाठ्य का उच्चारण होता है। लल्लन मनमन भय शीत ज्वर त्रास आयस्त अत्यधिक कार्य वेदनादिशु। किसी को लाड़ करना, मनाना और डराना, डरना स्वयं का, कांपना, शीत के कारण बुखार होना, त्रस्त होना और बहुत ज़रूरी काम है, हड़बड़ी होना मतलब इसमें इसका द्रुत का प्रयोग होता है। विलंबित उसके विपरीत है, इसमें यति और गति मंद हो जाएगी, मंदी होगी। विलंबितो नाम कंठस्थानगत तनु मंद्र, विलंबित नामक जो अलंकार है वह कंठ उसका स्थान है और तनु मंद्र है, बहुत मंद्र स्वर में नीचे, कंठ से नीचे स्वर ले जाते हुए वह होता है। श्रृंगार रस, जब परस्पर प्रेमी बातचीत कर रहे हों, अपने विश्वस्त बातचीत करते हों, करुण रस, विचार वितर्क करना, उसमें भी इन सब में इसका प्रयोग होता है। इस प्रकार से ये पाठ्य के अलंकार हैं। अब ये यहाँ तक चौथा पाठ्य गुण बताया गया, उसके बाद काकु पांचवा है।
तो विस्मया मर्षयोश्चैव प्रहर्षे परिदेविते विलंबिता च दीप्ता च काकुर्मंद्रा च वही भवेत। अब स्वर का आरोह और अवरोह काकु यदि है तो अलंकारों के साथ उसका फिर प्रयोग होगा। तो ये जो अलंकार बताए छः, ये भी उसके साथ लगेंगे। तो मंद्रा, विलंबिता और दीप्ता, ये काकु हो जाएगी विस्मय, अमर्ष और प्रहर्ष में। और लघ्वक्षर प्राय कृते गुर्वक्षर कृते तथा उच्चा दीप्ता च कर्तव्य काकुस्तत्र प्रयोक्तृभि। और लघु अक्षरों का काव्य है अथवा गुरु अक्षरों का काव्य है तो उसमें उच्च और दीप्त काकु का प्रयोग होना चाहिए। श्रृंगार हास्य करुणेशु इष्टा काकुर विलंबिता, श्रृंगार हास्य और करुण में विलंबिता काकु का प्रयोग करना चाहिए। वीर रौद्राद्भुतेषु उच्चा दीप्ता वापि प्रशस्यते। वीर रौद्र और अद्भुतों में, अद्भुत रसों में उच्च और दीप्त काकु का प्रयोग करना चाहिए। भयानके सभी से द्रुता नीचा च कीर्तिता। भयानक और बीभत्स रसों में द्रुत और नीच काकु का प्रयोग करना चाहिए। इस प्रकार से स्वरों का रसों से संबंध है। पाठ्यालंकार जो बताए हैं छः, उनका रसों से संबंध है, बताया ही है, और काकू का भी रसों से संबंध है। अब पाठ्य के छह अंग हैं, ये छठा पाठ्य गुण है जो छह गुण बताए, और यह अंतिम विषय है इस सत्रहवें अध्याय में। तो विच्छेद, अर्पण, विसर्ग, अनुबंध, दीपन, प्रशमन, ये जो डिलीवरी है डायलॉग की, जो संवादों की अदायगी है, उसके ये गुण हैं कि कहाँ अटकना है, कहाँ रोकना है, कहाँ अवसान करना है वाक्य का, कहाँ उसको समाप्त करना है, कहाँ जारी रखना है, अगले वाक्य से जुड़ जाए, और कहाँ उसको उद्दीप्त करना है, कहाँ उसको प्रशमन करना है। तो ये पाठ्यांग इनको कहा है, और ये पाठ्यालंकारों से भी बहुत संबंधित हैं, मिलते जुलते भी हैं, लेकिन ये अभिनेता के समझने के लिए गुण हैं पाठ्य के, जो संवादों का निर्वाह कैसे उसको करना है। तो वो अर्थ समझ कर के करेगा कि जहाँ विच्छेद करना है, जहाँ अवसान करना है, जहाँ तोड़ना है, जहाँ जारी रखना है, ये पाठ्य के अंग हैं। और कैसे इनका निर्वाह होगा उसकी विधि बताई है बहुत सूक्ष्म ढंग से। तो ये बहुत ही जो अभिनेताओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो विच्छेद तो सामान्यतया जानते ही हैं कि हम रुक जाते हैं, जब पढ़ते समय भी यहाँ पूर्ण विराम आता है वहाँ रुकना ही चाहिए, जहाँ अल्प विराम है वहाँ भी थोड़ा रुकते हैं। उन स्थलों को समझना चाहिए कि कहाँ रुकना है। और अर्पणम नाम लीलायमान मधुर वल्गुना स्वरेण पूरयते रंगम यत् पठ्यते तद अर्पणम। कुछ अभिनेताओं में यह गुण होता है कि उनकी जो लचक लोच आवाज़ की है उससे पूरा जो प्रेक्षागृह है वो भरता चला जाता है, उनके स्वर का गुण यह है। विसर्गो नाम वाक्यन्यास, वाक्य का न्यास कि यहाँ पर निर्वाह करके उसको समाप्त किया है, वह विसर्ग है। अनुबंधो नाम पदांतरेष्वपि विच्छेद अनुच्छ्वसनम च, जारी रखना मतलब एक पद दूसरे से जुड़ रहा है तो थोड़ा सा बीच बीच में जारी रखते हुए भी अटकते हैं, ये अनुबंध है। और दीपन जो है धीरे धीरे स्वर को बढ़ाता चला जाता है, जो ओजस्वी संवादों में होगा। और प्रशमन उसका ठीक उल्टा हो जाएगा। शांत रस के प्रसंगों में जहाँ उत्तेजना का शमन करना है उसमें भी तो धीरे धीरे नीचे स्वर आता चला जाएगा। रसों के अनुसार इनका प्रयोग होगा। इस प्रकार से ये जो पाठ्य के छह गुण बताए हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और इनका रसों से संबंध है।